साथियों, मैं तुषार आप सभी का एक नए आयुर्वेदिक जानकारी के साथ स्वागत करता हूँ। आज की हमारी आयुर्वेदिक जानकारी क्या है? आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं संतरा खाने के क्या क्या फ़ायदे हैं, Benefits of orange क्या है, हम आज की वीडियो में डिटेल के साथ देखेंगे। तो साथियों, इसी तरह आयुर्वेद से जुड़ी सभी जानकारी जानने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दीजिए। तो साथियों, आइए देखते हैं आखिर क्या है फ़ायदे संतरा खाने के। साथियों, संतरा खाने में बहुत स्वादिष्ट होता है। संतरा खट्टा और मीठा दोनों होता है, जिसे खाने का मज़ा कुछ और ही होता है। संतरे के फ़ायदे के बारे में शायद आप नहीं जानते होंगे, तो मैं आज आपको बताऊंगा कि संतरे के फ़ायदे और नुकसान क्या-क्या है। संतरे में बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो आपके स्वास्थ्य के लिए बेहद फ़ायदेमंद है। चलिए साथियों, आज जानते हैं कि क्या-क्या पोषक तत्व है और क्या-क्या फ़ायदे हैं संतरा खाने के। तो साथियों, संतरे में अधिक मात्रा में पाया जाने वाला विटामिन सी त्वचा के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है, जो अधिक धूप या सूर्य की तेज किरणों में स्किन की रक्षा करते हैं और उन्हें किसी भी प्रकार के नुकसान होने से बचाते हैं। अगर आपके स्किन पर झुर्रियाँ है, समस्या है झुर्रियाँ की, तो संतरा बहुत फ़ायदेमंद है आपके लिए। संतरे का छिलका मुहासों को दूर करने में मदद करता है और चेहरे के दाग धब्बे को हमेशा के लिए साफ करने में भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। संतरे के छिलके को सुखाकर इसे पीसकर पाउडर बना ले, इसमें दूध को मिलाकर इस पेस्ट को बना ले। इसे हफ्ते में एक से दो बार चेहरे पर जरूर लगाएं, जिससे आपकी स्किन सुंदर और मुलायम हो जाएगी। संतरे में विटामिन सी के साथ साथ विटामिन ए भी पाया जाता है, जो आंखों की रोशनी के लिए बेहद फायदेमंद है। बढ़ती उम्र के साथ आंखों की रोशनी कम होने लगती है, जिसकी वजह से आंखों की रेटिना में धुंधलाहट आ जाती है। संतरे में विटामिन सी होता है तो यह मोतियाबिंद के खतरे को कम करने में मदद करता है। अगर आप चाहते हैं कि बढ़ती उम्र के साथ आंखों की रोशनी कम ना हो और ना ही मोतियाबिंद का खतरा हो, तो इसके लिए संतरा बेहद फायदेमंद है, इसलिए इसे ज़रूर खाना चाहिए। संतरे में विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट गुण भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो कैंसर के कीटाणुओं को कम करने में मदद करता है। त्वचा कैंसर, फेफड़ों के कैंसर, स्तन कैंसर, इन सब के लिए संतरा एक अच्छा स्रोत है इन रोगों से बचने के लिए। संतरे में मौजूद पोषक तत्व जो बालों को झड़ने से बचाते हैं और इसे मजबूत बनाए रखते हैं। संतरे का रस कंडीशनर का काम करता है। संतरे के रस में शहद मिलाकर बालों में लगाने से बालों का झड़ना कम और बालों को बढ़ाने में मदद करता है। संतरा वजन घटाने के लिए रामबाण इलाज है। इसमें विटामिन सी होता है जो भूख न लगने में मदद करता है। विटामिन सी फैट को कम करने में मदद करता है और ग्लूकोज को ऊर्जा में बदल देता है। रोजाना सुबह एक संतरे को खाने से आप स्वस्थ और तरोताज़ा रहेंगे। अगर आपको पथरी है तो संतरे खाने से इसे बढ़ने से रोका जा सकता है और इसे हमेशा के लिए भी खत्म कर दिया जा सकता है। इसलिए नियमित संतरे का सेवन जरूर करें, जिससे किडनी में होने वाली पथरी की समस्या को रोका जा सकता है। बवासीर की समस्या होने पर संतरे के छिलके से छुटकारा पाया जा सकता है। अगर आपको इसकी समस्या है तो संतरे के छिलके को सुखाकर इसका चूर्ण बना लें और प्रतिदिन गर्म पानी के साथ इस चूर्ण का इस्तेमाल जरूर करें। संतरे में मौजूद फाइबर पेट के लिए बेहद फायदेमंद होता है। अगर किसी भी व्यक्ति को कब्ज की समस्या है तो संतरा उसके लिए बेहद फायदेमंद साबित होता।
संतरे में उपस्थित फाइबर कब्ज से लड़ने में मदद करता है और पेट को साफ करता है। जोड़ों के दर्द में काफ़ी फायदेमंद साबित होने वाला फल है संतरा। अगर किसी भी व्यक्ति के जोड़ों में दर्द है तो बकरे के दूध के साथ संतरे का रस मिलाकर पीने से दर्द में राहत मिलती है। तो साथियों, यह सब हो गए संतरे के फ़ायदे। अब हम जान लेते हैं कि आखिर संतरे के क्या-क्या नुकसान है। तो आइए देखते हैं क्या-क्या नुकसान है। संतरे को हृदय रोग वाले व्यक्ति को ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से रक्त में पोटेशियम की मात्रा बढ़ सकती है, जो हृदय रोगी के लिए बेहद घातक है। जिस भी व्यक्ति को गुर्दे सही ढंग से काम नहीं करते हैं तो उन्हें संतरे का सेवन कम ही करना चाहिए। छोटे बच्चों को ज़्यादा संतरे ना खिलाएं, नहीं तो पेट दर्द की समस्या और चक्कर आने की समस्या भी हो सकती है। संतरे को ज़्यादा ना खाएं, नहीं तो दस्त भी होने की संभावना हो सकती है। तो साथियों, हमने देखा कि आखिर संतरे के क्या-क्या फ़ायदे और क्या-क्या नुकसान है। वैसे तो संतरे के ज़्यादातर नुकसान नहीं है, आप संतरे का सेवन रोज़ भी कर सकते हैं और यह फ़ायदे का लाभ उठा सकते हो। तो साथियों, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, एक नई आयुर्वेदिक जानकारी के साथ। तब तक बने रहिए हमारे साथ extra knowledge adda के साथ। Thank you दोस्तों।